नमस्कार दोस्तों 1950 में English channel को तैरकर पार करने वाली पहली अमेरिकी महिला फ्लोरेंस चाडविक के बारे में एक लेख प्रकाशित होता है, जिसे पढ़कर एक शख्स बहुत प्रेरित होता है और उसे इस उपलब्धि को अपने नाम करने का प्रयास करता है। इसी प्रयास में उन्नीस में साउदर्न यूके के डोवर से कैलाइस फ्रांस तक 26 मील का सफ़र तैरकर पार करता है और अपने नाम प्रथम भारतीय जो English channel को पार करने का श्रेय दर्ज कर देता है। जानते हैं वो शख्स कौन था? मशहूर लंबी दूर का तैराक mihir sen था। mihir sen का जन्म 16 नवंबर 1930 को पुरुलिया, पश्चिम बंगाल में डॉक्टर रमेश सेन गुप्ता और उनकी पत्नी लीलावती के घर हुआ था, जो एक गरीब मध्यम वर्गीय समुदाय से बंगाली ब्राह्मण थे। अपनी माँ लीलावती के प्रयासों के कारण जब मिहिर आठ वर्ष के थे, तब सेन कटक चले गए, क्योंकि कटक में बेहतर स्कूल थे। गरीबी की चपेट में आने के बावजूद मिहिर ने उड़ीसा के भुवनेश्वर में प्रसिद्ध उत्कल विश्वविद्यालय से कानून की डिग्री के साथ स्नातक की उपाधि प्राप्त की। वह खुद को बार के लिए तैयार करने के लिए इंग्लैंड की यात्रा करना चाहते थे, लेकिन धन की कमी और उड़ीसा के तत्कालीन मुख्यमंत्री से प्रारंभिक समर्थन की कमी के कारण वह विवश थे। बहरहाल 1950 में वह मुख्यमंत्री बीजू पटनायक की मदद से इंग्लैंड जाने वाले एक जहाज़ पर चढ़ने में कामयाब रहे। उन्हें एक सूटकेस, दस पाउंड और एक तरफा तीसरी श्रेणी का टिकट दिया गया था। आइए जानते हैं mihir sen इंग्लैंड में अपना जीवन कैसे बिताया। इंग्लैंड में उन्होंने शुरुआत में एक रेलवे स्टेशन पर रात्रि कूली के रूप में काम किया। इसके बाद उन्हें भारतीय उच्चायोग इंडिया हाउस में नियुक्त किया गया। उन्होंने 21 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को कानून की पढ़ाई के लिए लिंकन इन में दाखिला लिया। उन्होंने पूरे दिन इंडिया हाउस में काम किया और रात में घर पर पढ़ाई की। वह लिंकन इन में व्याख्यान में भाग लेने का जोखिम नहीं उठा सकते थे और उन्होंने उनकी लाइब्रेरी से उधार ली गई पुस्तकों से स्वयं अध्ययन किया। उन्हें 9 फरवरी उन्नीस सौ चौवन को लिंकन इन के बार में बुलाया गया और एक तैराक के रूप में उनकी उपलब्धियां उनकी प्रतिष्ठित ब्लैक बुक्स में दर्ज हैं। इस दौरान लंदन में इंटरनेशनल यूथ हॉस्टल में एक नृत्य के दौरान उनकी मुलाकात अपनी भावी ब्रिटिश पत्नी बेला बेनगार्टन से भी हुई। चलिए इनके तैराकी करियर के बारे में जानते हैं। सेन ने 1950 में English channel तैरने वाली पहली अमेरिकी महिला फ्लोरेंस चैडविक के बारे में एक स्थानीय समाचार पत्र में एक लेख पढ़ा और अपने देश के लिए इस उपलब्धि को दोहराने के लिए प्रेरित हुए। इस समय उन्हें तैराकी का कोई अनुभव नहीं था, इसलिए उन्होंने फ्री स्टाइल तकनीक में महारत हासिल करने तक स्थानीय वाई एम सी एस में परीक्षण की मांग की। कुछ असफल प्रयासों के बाद वह 27 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे को चौथे सबसे तेज समय 14 घंटे और 45 मिनट में डोवर से कैलाइस तक English channel तैरने वाले पहले भारतीय बन गए। भारत लौटने पर उन्हें उन्नीस सौ उनसठ में प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया। इसके बाद वह एक कैलेंडर वर्ष 1966 में पांच महाद्वीपों के महासागरों को तैरने वाले एकमात्र व्यक्ति होने का गौरव हासिल करने के लिए निकल पड़े।
प्रारंभ में उन्हें palk strait में तैराकी की रिकॉर्डिंग और नेविगेट करने के लिए भारतीय नौसेना को भुगतान करने के लिए पैंतालीस हज़ार रुपये जुटाने की आवश्यकता थी। सेन प्रायोजकों, विशेष रूप से कोलकाता दैनिक द स्टेट्समैन के माध्यम से आधा पैसा जुटाने में कामयाब रहे और शेष राशि को प्रायोजित करने के लिए तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को मना लिया। mihir sen ने 5 से 6 अप्रैल 1966 को सीलोन, श्रीलंका और धनुषकोडी भारत के बीच 25 घंटे और 36 मिनट में palk strait को तैरकर पार करने वाले पहले भारतीय बनने की उपलब्धि सफलतापूर्वक हासिल की। एडमिरल अधीर कुमार चटर्जी ने उनके साथ आईएएस सुकन्या और आईएनएस शारदा भेजकर उनका समर्थन किया। इसके बाद 24 अगस्त को वह आठ घंटे और एक मिनट में Gibraltar स्ट्रेट को पार करने वाले पहले एशियाई बन गए। और 12 सितंबर को 40 मील लंबी डार्डेनेल्स गैलीपोली यूरोप को तैरकर पार करने वाले दुनिया के पहले व्यक्ति बने। सैदुल बहिर एशिया माइनर तक तेरह घंटे और पचपन मिनट में उन्होंने पार किया। उसी वर्ष सेन चार घंटे में बोस्फोरस तैरने वाले पहले भारतीय बन गए और चौंतीस घंटे में पनामा नहर की पूरी पचास मील लंबाई तैरने वाले पहले गैर अमेरिकी भी बन गए। इस अनूठी उपलब्धि में उन्हें लंबी दूरी की तैराकी के लिए Guinness book of world record में जगह दिलाई और उन्हें उन्नीस सौ सड़सठ में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। उसी वर्ष उन्होंने दुनिया के सात समुद्रों में साहसिक उपलब्धियाँ के लिए ब्लिट्स नेहरू ट्रॉफी भी जीती। बाद के वर्षों में मिहिर का जीवन भारत में गुजरा। उन्होंने शुरुआत में कलकत्ता उच्च न्यायालय में आपराधिक कानून का अभ्यास किया, लेकिन बाद में एक सफल व्यवसायी बन गए। उनकी कंपनी को भारत सरकार ने देश के दूसरे सबसे बड़े रेशम निर्यातक के रूप में मान्यता दी और इस प्रकार सम्मानित भी किया गया। 1977 में कम्युनिस्ट नेता ज्योति बसु ने उनसे एक हाई प्रोफ़ाइल सरकारी पद के बदले में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी में शामिल होने और प्रचार करने का अनुरोध किया। घोर कम्युनिस्ट विरोधी होने के कारण सेन ने इनकार कर दिया और उसके बजाय बसु के खिलाफ एक स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में अपना पर्चा दाखिल कर दिया। सीपीआईएम की जीत के साथ बसु ने प्रतिशोधात्मक रूप से सेन के व्यवसाय पर हमला किया और लगातार इसके कामकाज को कमज़ोर कर दिया, जब तक कि इसे स्थायी रूप से बंद करने के लिए मजबूर नहीं किया गया। सीपीआईएम के इस आक्रामक ट्रेड यूनियनवाद में centre of Indian trade unions ने प्रमुख भूमिका निभाई। सेन के कार्यालयों, कारखाने और उनकी खुदरा दुकान के बाहर दीवारें, नारे और भित्ति चित्रों से भरी गई। कपड़ा फैक्ट्री में नियंत्रित आधार पर हड़तालें होने लगी, जिससे काम पूरी तरह ठप हो गया। सिल्क स्किनिंग और सिल्क ब्लॉक प्रिंट फैक्ट्री में निर्यात के लिए तैयार माल से भरे ट्रकों में आग लगा दी गई। इस सब के दौरान स्थानीय पुलिस ने सेन की मदद करने से इनकार कर दिया। सेन के सफल व्यवसाय को सीपीआईएम नेतृत्व द्वारा व्यवस्थित और बेरहमी से नष्ट कर दिया गया और उन्हें दिवालिया होने के लिए मजबूर किया गया। इस दुख को और अधिक अपमानित करने के लिए उनके खिलाफ झूठे मामले शुरू किए गए और उनके घर और कार्यालयों पर पुलिस द्वारा बार बार छापे मारे गए और उनकी संपत्ति जब्त कर ली गई। उनके बैंक खाते फ्रीज कर दिए गए और घर की सारी नकदी पुलिस ने जब्त कर ली। अत्यधिक निराशा में डूबे रहने के कारण वह कभी कभी अपने परिवार का भरण पोषण भी नहीं कर पाते थे। क्रूर उत्पीड़न के सदमे और तनाव में उनके मस्तिष्क में छोटे छोटे स्ट्रोक की एक श्रृंखला शुरू की, जिससे 50 साल की उम्र में अल्जाइमर जैसे रोग शुरू हो गई, जो उनके जीवन का सबसे महत्वपूर्ण समय था। एक दुर्जय राजनीतिक प्रतिद्वंदी के लिए काम करने से इनकार करने से दुखद रूप से उनकी आजीविका, उनकी गरिमा और वह सब कुछ खत्म हो गया जो उन्हें प्रिय था। mihir sen का मौत जून उन्नीस में छियासठ वर्ष की आयु में अल्जाइमर के कारण हो गया।